दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे रशियन राइटर एंटन शेकव की एक और शॉट स्टोरी दे लेमेंट बड़ी कमाल की स्टोरी है दोस्तों इससे पहले मैं दे बैट दे प्रपोजल और दे बैगर इस टाइप की स्टोरी कवर कर चुको हैं एंट का वक्त था मोटी गीली वर्फ धीरे धीरे पढ़ रही थी गलियों के लाल टेन जल रहे थे उन पर चतों पर बर्फ की साफ्ट थिन लेयर्स बन गई थी घुडों की पीट पर लोगों के शूल्डर्स पर हैट्स पर चारों तरफ हलकी हलकी बर्फ पढ़ रही थी तो एक जुका हुआ था इतना जुका हुआ था जितनी एक human body ज्यादा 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 जुक सकती है अपने box पर बैठा हुआ था अब बर्फ जाय जितनी भी इस पर गरती रही ये move नहीं कर रहा था ऐसा लग रहा था ये जरूरी नहीं समझता उस बर्फ को कुछ से अठाना ये रशिया है दोस्तों यहाँ पर हमेशा बर्फ पढ़ती रहती है ठंडा इलाका है तो इसका एक चोटा सा घोड़ा भी था वो भी पूरा सफेध हो रखा था उस पर भी बर्फ जमे हुई थी वो भी एकदम motionless था वो ऐसे खड़ा था बिना हिलेड उले उनको देखकर ल लगे हुए हैं तो आप भी ये चीज़ देखकर गहरी सोच में डूब जाओगे तो आयोना और उसका चोटा सा घोड़ा बहुत लंबे टाइम तक अपने जगह से बिलकुल भी नहीं ले शाम की दुंद इस टाउन पर धीरे धीरे उतर रही थी इन गलियों की लैंप्स की स खड़ा हुआ उसने अपने बर्फ से धकी हुई पलको से उस ऑफिसर की तरफ देखा जो उसकी सामने खड़ा था उवर कोट पहने ग्रीट सा कोट पहने सर पर अपने कुछ हुड सी कोई टूपी सी डाल रखी थी वाइबर्ग वे अफिसर ने फिर से पूछा सो रहे थे के तुम वाइबर्ग पे चलोगे तो आयोना ने हां में अपना सर हिलाते हुए उस घोड़े की लगाम उठाई और उसे उठाने के बाद घोड़े की बैक पर और गर्दन पर जो बर्फ लगी हुई थी वो गिर गए फिसल कर वो अफिसर एक लंबी सांस भरता हुआ गाड़ी चाबक से वैसे इसकी कोई जरुरत नहीं थी लेकिन फिर भी वो मारता था अपने घोड़े को घोड़ा चल दिया अब उसको पता नहीं कहां जाना है जहां उसका मालिक लेकर जाएगा जैसे जैसे आयोना अपने गाड़ी को चला रहा था तो उसको आवजे सुनाई दे रह अपने घोड़े को तब ही एक उचमेन उनकी पास में से निकला अपनी प्राइवेट गाड़ी पर अपनी बर्ग को जाटता हुआ और गुस्सी में आयोना की तरफ देखता हुआ तो पीछे बैठा ऑफिसर मजाग मजाग में बोला कैसे लुच्चे लफंगी लोग है यहा जाता है लेकिन वो बोल नहीं पा रहा था तो आपिसर ने खुद से बूजा क्या हुआ फिर आयोना ने एक बहुत हलकी सी उसकी तरफ स्माइल दी और बहुत कोशिश करके उसके मूझ से कुछ निकला साब इस अफते मेरा बेटा बैरन गुजर गया उसके आवाज में एक दर्थ था अच्छा कैसे है उसकी डर्थ अफिसर ने उससे पूछा अब ये सुनते ही आयोना ने अपने पूरी बाड़ी पीछे की तरफ घुमाली और बूलने लगा पता नहीं कह रहे थे कि बहुत तेज बुखार आया तीन दिन तक वो हॉस्पिटल में था और अचानक स गुजर गया आगे देखो आगे ऑफिसर ने उससे आगे देखने को कहा तो सामने से एक आवाज आई किसी शायद गाड़ी में वो टक्राने वाला था पागल हो गया है कि कुत्ते आखों का इस्तमाल कर अभी मर जाते वीचे वेटा ऑफिसर भी उससे बोल रहा था जल्दी जल्दी चलाओ नहीं तो कल तक हम नहीं पहुंच पाएंगे थोड़ा जल्दी चलाओ अब उसने अपनी गर्दन घुमा ली हागे की तरफ देख रहा था घोड़े को चाबुग में बाहर रहा था फिर बार बार उसने पलट कर कई बार पीछे आफिसर की तरफ देखा लेक फिर से वो मोशनलेस अकेला हो गया था बर फस पर किर रही थी ढकने लगी थी एक घंटे तक वो बैठा हुआ था लगबग एक घंटे के बाद पात से रबड के जूतों की चूचू करने की आवाज आई तीन लोग जगडते हुए वहाँ पर आ रहे थे तीन लड़के थे दू तो लंबे थे एक चूटा था चूटे वाले के कूबर्ड निकला हुआ था वो चिला कर इससे बोले कैबी पुलिस ब्रिज जाना है तो आयाना ने पर से अपने लगाव उठाई मूसे आवाज करने लगा और वो लोग बदले में इसको बहुत कम पैसे दे रहे थे ले गंदी गंदी लेंग्विज का यूज कर रहे थे अब उस गाड़ी में इतनी जगे नहीं थी कि तीनों बैट जाएं तो दो जने वैठेंगे एक जना खड़ा रहेगा इन दोनों में बहुत खटपट होने के बाद ये तय हुआ कि सबसे छोटा वाला जिसके कूबर्ड नि ये सच है थोड़ा जल्दी चलाओ उन में से एक बंदा बोला कि मेरा सर तो फटे जा रहा है कल रात को मैंने चार बोतल पी ली तुम जूट क्यों बोलते हो ऐसा बोलकर वो आपस में लड़ने लगे ऐसे में वो छोटा हुआ वाला आयोना पर फिर से चलाए ये क्या तरीक कर रहे थे लेकिन ऐसा होने से धीरे धीरे उसका अकेलापन कम हो रहा था वो नहीं चाहता था अकेला रहे ना कोई ना कोई उसकी साथ में हो चाहे इंसल्ट करता रहे लेकिन साथ में हो जब वो बाते कर रहे थे आयोना बहुत बार पीछे मुड़कर उनकी तरफ देख रह था कि एक बार ये थोड़ी देर के लिए चुप हो थोड़ी साइलन्स हो जाए इन लोगों के बीच में तो मैं भी अपनी बात इन लोगों को बोलूँ फिर जैसे ही थोड़ी देर के लिए बात चुप हुए तो ये धीरे से बोला इस अपते मेरा बेटा मर गया हम सबको एक मठ जाना है वो कुबड़ा चलाया खासता हुआ तुम अभी जल्दी चलाओ ऐसे में हम लोग पॉंच नहीं पाएंगे कभी पर थोड़ी बहुत इन लोगों में बात होने लगी ये लोग उस कैप ड्राइवर से पूछने लगे आयोना से पूछने लगे उनने पूछा क्या तुम शादे शुदा हो फिर वो हसकर बोला हाँ मेरी वाइफ है और एक मेरा बेटा भी था तो इस अब गुजर गया और देखो मैं जिन्दा हूँ कितनी हजीब बात है ना मौत गलत दरवाजे को खट-कटाती है मुझे ले जाने के बजाए मेरे बेटे को ले गई वो पी लोग अंधिरे में गायब हो गया एक बर फिर से वो अकेला हो गया शांती में सोचने लगा चंता में यहां वहां देखने लगा कि इतने सारे लोग है इन गलियों से जा रहे हैं एक इंसान ऐसा नहीं है जो उसकी बात सुन सके लोग तो उसे नोटिस भी नहीं कर रहे थे उसे लग रहा था उस भक कि उसके दिल में इतना दुख है उसे ऐसा लग रहा था अभी अगर उसका दिल पट पड़ेगा तो उसमें से इतना दुख निकल जाएगा कि ये पूरी अर्थ उससे ओवर्फलो हो जाएगी लेकिन अभी इतनी रोश्णियों में भी कोई उसके दुख को देखने पा रहा है वो भी तो किसी को दिखाता रही है तभी एक कुली टाइब का आदमे इसको देखता है शायद ये इस से बात करने में इंट्रेस्टेड हो उससे जागर पूसता है कि टाइम क्या हुआ है दोस्त तो बोलता है नौ बच गये तेकिन वो भी बोल लगा कि वो बहुत जल्दी वापस आ गया आज ज्यादा कुछ कमाया भी नहीं था वो सोचने लगा घोड़े को क्या खिलाऊंगा तो उसको एक यंग लेकिन वो आदमी लेटा लेटा सो गया अब आयवना ने गहरी सांस ली और इसके दिल से बस एक ही बात निकली जैसे जवान आदमे को पीने की तलब होती है बसे बुड़े आदमे को अपने लाइफ में बात करने के लिए कोई चाहिए एक हफता होने को आया था उसके बेटे वो मर गया उसकी बेटी कैसे गाओं में ही रह गई ये सब बाते बताना चाहता था वो जानता था कि उसकी बाते सुनकर कोई एक गहरी सांस भी नहीं बरेगा इससे तो अच्छा मैं किसी औरत को जाकर ये बात बताऊं वो कम से कम मुझसे ज़्यादा सेंपर्थी रखेगी अब वो अपने घोडे को देखने गया, खाने और सुने का टाइम हो गया था उसका भी, वो अपना कोट टांक कर अपने घोडे के पास गया आज वो अपने घोड़े को अनाज नहीं खिला सकता था सूखी घास ही थी उसके पास में वो अस घोड़े की ब्राइट आइज में देख कर बोलता है आज सुमारे कॉर्ण जितना मैंने नहीं कमाया लेकिन ये सूखी घास है मैं बुड़ा हो गया हो न डंसे ड्राइब भी नहीं कर सकता आज अगर मेरा बेटा होता थो वो बहुत ही अच्छी चलाता गाड़ी अगर वो जिन्दा होता थो हमें अकेला छोड़ कर चला गया हो पर वो कुछ मुवमेंट के लिए चुप हो गया कुछ बोला नहीं और फिर से वो अपनी स्टोरी अपने घोड़े को सुना ले लगा तुम्हारी भी माँ अगर तुमको छोड़ कर चली जाए तुमको कैसा लगेगा इस दुनिया में वो गोड़ा चबा रहा था सुन रहा था अपने मालिक की हाथ पर सांस ले रहा था आयना अपनी सारी पिलिंग्स बाहर निकाल रहा था उस वक्त अपनी सारी स्टोरी अपने घोड़े को सुना रहा था शायद इस से उसका दिल हलका हो